तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 में हमसे क्या पूछा गया है। A wire is 1 metre long, 0.2 mm in diameter and has a resistance of 10 ohm. Calculate the resistivity of its material. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे वायर दे रखा है, वायर की जो लेंथ है वो हमें यहाँ पे क्या दे रखी है, 1 मीटर की दे रखी है। उसके बाद हमें यहाँ पे diameter दे रखा है जो कि यहाँ पे कितना है, 0.2 mm। एक तो इसको हमें किस में चेंज करना पड़ेगा, मीटर में चेंज करना पड़ेगा, और हमें निकालना क्या होगा, रेजिस्टेंस निकालना होगा। तो diameter से रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमें इसको क्या करना पड़ेगा, 2 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो रेजिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा, 0.2 डिवाइडेड बाय 2, तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 0.1 mm आ जाएगा। अब जो हमारा यहाँ पे mm है इसको हमें किस में चेंज करना है, मीटर में चेंज करना है। तो मीटर में चेंज करने के लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे। तो सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो हमें 10 से डिवाइड करना पड़ेगा, और मीटर में चेंज करने के लिए सेंटीमीटर को 100 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो टोटल मिला के हमें यहाँ पे इसको 1000 से डिवाइड कर देते हैं, तो ये हमारा किस में चेंज हो जाएगा, मीटर में चेंज हो जाएगा। तो डिवाइडेड बाय 1000, तो ये हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, 1 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस फोर मीटर, क्योंकि एक पॉइंट तो अगर हम यहाँ पे निकालेंगे तो यहाँ से निकलेगा और तीन जीरो ये हो गए, तो टोटल कितने हो जाएंगे, 4 जीरो हो जाएंगे। तो इसलिए मुझे यहाँ पे क्या लेना पड़ा, 10 की पावर माइनस फोर लेना पड़ा। तो रेजिस्टेंस हमारा यहाँ पे कितना आ गया, 1 इंटू टेन की पावर माइनस फोर मीटर, क्योंकि जो हम यहाँ पे एरिया का फॉर्मूला यूज़ करेंगे वो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर करेंगे। अब हमें यहाँ पे निकालना क्या है, हमें यहाँ पे निकालनी है resistivity. तो जो यहाँ पे रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है वो हमारा यहाँ पे क्या होता है, resistivity लेंथ अपॉन एरिया होता है। और रेजिस्टेंस हमें पहले से गिवन है कितना, 10 ओम गिवन है। हमें यहाँ पे निकालना क्या है, resistivity निकालनी है। तो resistivity यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, resistance multiply area upon length हो जाएगा। रेजिस्टेंस हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 10 ओम गिवन है। एरिया का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। पाई की वैल्यू मैं यहाँ पे 3.14 ले लेता हूँ और आर का स्क्वायर मतलब यहाँ पे क्या होगा, इसका स्क्वायर करना है। तो 10 की पावर माइनस फोर का ही मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, स्क्वायर कर देता हूँ, क्योंकि 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही वैल्यू आएगी। लेंथ हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, 1 मीटर हो जाएगा। तो 10 मल्टीप्लाई 3.14 मल्टीप्लाई यहाँ पे क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस एट, क्योंकि यहाँ पे जो पावर है वो यहाँ पे क्या होती है, प्लस हो जाती है। तो माइनस फोर माइनस फोर हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का एट हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे इसको 10 से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 31.4 इंटू टेन की पावर माइनस एट, और इसकी यूनिट हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी, ओम मीटर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस का जो हमने यहाँ पे लिया था वो हमारे यहाँ पे क्या था, ओम था। उसके बाद जो हमने यहाँ पे एरिया लिया वो हमारा यहाँ पे क्या था, मीटर का स्क्वायर था। और उसके बाद यहाँ पे हमारा जो लेंथ था वो हमारे यहाँ पे किस में था, मीटर में था। तो ये वाले मीटर से इसका स्क्वायर कटा, बचा हमारे यहाँ पे कितना, ओम मीटर। तो इसकी यूनिट हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगी, ओम मीटर आ जाएगी। और ये हमारे यहाँ पे resistivity निकल चुका है। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।